एक वयस्क तीन सप्ताह तक बिना भोजन के रह सकता है, लेकिन पानी के बिना तीन दिन भी नहीं रह सकता। यह सच है। पानी बहुत ज़रूरी है, यह सच है और यह तो सभी जानते हैं। पानी पाचन में मदद करता है, अपशिष्ट से छुटकारा दिलाता है, पोषक तत्वों को अवशोषित करता है और यह वास्तव में इसके लाभकारी उपयोगों के लिए सलामी के पात्र है। हमारा पसीना भी बहुत ज़रूरी होता है और यह पानी पीने की वजह से होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पानी का अत्यधिक सेवन वास्तव में हानिकारक है? इसलिए आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। आप हैरान हो गए, मैं आपको बताता हूँ। कुछ लोग एक बार में या अपनी शारीरिक आवश्यकता के अनुसार 800 से 1000 मिलीलीटर पानी पी सकते हैं। गुर्दे आपके शरीर से विषाक्त पदार्थों को निकालते हैं, लेकिन वे एक घंटे में केवल 800 से 1000 मिलीलीटर पानी को संसाधित करने में सक्षम होते हैं। एक घंटे में एक लीटर से ज़्यादा पानी पीने से गुर्दे पर काफ़ी दबाव पड़ सकता है। इससे काफ़ी नुकसान भी हो सकता है। इसलिए नियमित अंतराल पर थोड़ा थोड़ा करके पीते रहे ताकि गुर्दे अच्छे से काम कर सके। इसलिए औसतन एक इंसान को तीन से पाँच लीटर पानी की ज़रूरत होती है। कुछ को तीन लीटर की आवश्यकता हो सकती है, जबकि किसी लंबे व्यक्ति को पाँच लीटर की आवश्यकता हो सकती है। सावधान रहें और अधिक पानी का सेवन ना करें। एक व्यक्ति को कितनी बार पेशाब करना चाहिए? आपको क्या लगता है? एक स्वस्थ मनुष्य दिन में छह से सात बार पेशाब करता है। यदि आप इस संख्या से ज़्यादा बार पेशाब जाते हैं तो पानी का सेवन कम करें। पानी के अधिक सेवन से मांसपेशियों में भी ऐंठन हो सकती है। अगर आप बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं तो आपको चक्कर और उलझन भी महसूस हो सकती है। इन बातों को याद रखें और अपने पानी के सेवन पर नियंत्रण रखिए। अब आप सोच रहे होंगे कि पानी कब पीना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ। विशेषज्ञों का सुझाव है कि आप तभी पानी पिए जब आपको प्यास लगे या निर्जलित महसूस हो।
साथ ही जब आपका पेशाब गहरा पीला हो जाए तो पानी पिए। शारीरिक रूप से सक्रिय लोगों को गतिहीन जीवन जीने वालों की तुलना में अधिक मात्रा में पानी की आवश्यकता होती है। याद रखिए, पानी सेहतमंद है, लेकिन याद रखें कि इसे कम मात्रा में ही पीना चाहिए। अपने स्वास्थ्य को संतुलित करें और अपने शरीर की ज़रूरतों को सुनें। पानी पीना कोई प्रतियोगिता नहीं है।